सर, मेरा जो सवाल है वो है अशोक गहलोत के नेतृत्व में जिस Bureaucracy की टीम ने बजट तैयार किया है उसको आप किस ढंग से देखते हैं, और क्या आप मानते हैं कि इनके सुझाव या प्रस्ताव को कहीं मुख्यमंत्री गहलोत ने माना भी होगा?
निश्चित तौर पे गहलोत Bureaucracy की सुनते हैं, अपने लोगों की सुनते हैं। उनका एक बेसिक फंडा है मैनेजमेंट का कि बेस्ट टीम पहले सेलेक्ट कर लो, फिर क्या है, complete delegation is complete trust, और यही करते हैं। niranjan arya को चुना, kuldeep ranka को चुना, akhil aroda को चुना, ठीक है, और अपनी टीम को चुना। हम्म? उनका लेटेस्ट एक्सपेरिमेंट था niranjan arya, जिसकी सफलता को लेकर शंकाएं थी लोगों के मन में। Now it prove to be a sounding success. और वो जब आए थे शुरू में नए नए, तो इतने ज़्यादा जनता उनसे मिलने जाती थी, पॉलिटिकल लोग जाती हैं, उनका कनेक्ट रहा है फील्ड के अंदर। तो लोग कहते थे यार सीएस का दफ्तर पॉलिटिकल दफ्तर हो गया है। वो थोड़े दिन की बात थी। अब बिल्कुल सीएस का दफ्तर जो है ना, एब्सोल्युटली सीएस के दफ्तर जैसा लगता है, और कुर्सी सिखाती है। आज niranjan arya भी आपको बहुत पावरफुल और मंजे हुए चीफ सेक्रेटरी की तरह दिखते हैं दो महीने के अंदर। तो कुर्सी सिखाती है, हालात सिखाते हैं। तो गहलोत की जो टीम है, टीम बहुत अच्छी बन गई है इस समय। niranjan arya का अलग मैंडेट है, kuldeep ranka heart and soul हैं चीफ मिनिस्टर के, रादर यूँ कहूँगे they are made for each other, उनके वर्किंग स्टाइल में तो बहुत अच्छा चल रहा है। akhil aroda उनकी लेटेस्ट डिस्कवरी है फाइनेंस के अंदर। वो मैडम के समय में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहे थे। कुछ लोगों के मन में शुरू में ऐसा होता है अभी मैडम के लोग रहे हैं, लोग किसी का कोई नहीं होता, देखो सब जैसी कुर्सी मिलती काम होता है। और akhil aroda तो वैसे भी नॉन पॉलिटिकल आदमी, नॉन इंटरफेयरिंग आदमी, बिल्कुल ऑनेस्ट आदमी है। तो एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने, उसका प्रूव टू बी हिट इस बजट में। और पिछले दिनों जीएसटी के जो हुए थे अपने जो थे, उसमें उनका मेजर रोल रहा है। I I I understand chief minister and his entire team must be very happy with akhil aroda. तो Bureaucracy का पूरा सपोर्ट है, Bureaucracy काम कर रही है, गहलोत भी उनकी सुनते हैं, एक अच्छा, एक अच्छी लीडरशिप में एक अच्छी टीम काम कर रही है।
बिल्कुल।